नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Group Theory की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम एक एग्जांपल करेंगे, every group of order 4 is either abelian और cyclic. और abelian कैसा है कि वो नॉन cyclic होना चाहिए, क्योंकि cyclic ग्रुप हमेशा abelian होता है। तो यहाँ पे ये मेंशन कर दिया कि ये नॉन cyclic है। तो हमने क्या किया, सॉल्यूशन में एक ग्रुप ले लिया जी, जिसमें चार एलिमेंट्स हैं ई ए बी सी, और यहाँ पे ई क्या है, आइडेंटिटी है, और आइडेंटिटी एलिमेंट का ऑर्डर हमेशा क्या होता है, वन होता है। अब लैग्रांजेस थ्योरम क्या कहती है कि लैग्रांजेस थ्योरम कहती है कि अगर कोई एलिमेंट हम लेते हैं जी में तो उसका ऑर्डर जो है वो ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करता है। ये दरअसल लैग्रांजेस थ्योरम की एक कोरोलरी है, ठीक है। लैग्रांजेस थ्योरम तो कहती है कि सब ग्रुप जो है वो डिवाइड करता है ग्रुप के ऑर्डर को, लेकिन उसकी कोरोलरी है, और कोरोलरी में क्या है कि इसमें इसके एलिमेंट्स जो है वो भी ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करेंगे। अब यहाँ को, यहाँ पे देखो जी का ऑर्डर क्या है, फोर है, तो इसके एलिमेंट्स के पास जो है पॉसिबल ऑर्डर क्या हो सकते हैं, या तो टू हो सकता है या फिर फोर हो सकता है, वन नहीं हो सकता। वन क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि आइडेंटिटी के अलावा किसी भी एलिमेंट का ऑर्डर वन नहीं हो सकता। और टू डिवाइड करता है फोर को और फोर डिवाइड करता है फोर को। तो अब इस ग्रुप के जो एलिमेंट्स हैं उसके पास क्या-क्या पॉसिबिलिटी हो गई, या तो सारे एलिमेंट्स के क्या हो जाएं, ऑर्डर टू के हो जाएं, या फिर सारे एलिमेंट्स क्या हो जाएं, ऑर्डर फोर के हो जाएं, या फिर इसमें कुछ एलिमेंट ऑर्डर फोर के हों और कुछ एलिमेंट ऑर्डर टू के हों। यही पॉसिबिलिटी है तीन। तो इन तीनों पॉसिबिलिटीज़ को हम देख लेते हैं। पहली पॉसिबिलिटी क्या करते हैं, मान लेते हैं कि ये सारे एलिमेंट्स क्या हैं, ऑर्डर टू के हैं। अब अगर सारे एलिमेंट्स ऑर्डर टू के हैं तो ऑर्डर टू का मतलब क्या होता है कि अगर ऑर्डर ऑफ ए जो है वो टू है तो ये इम्प्लाई करेगा A is equals to A inverse, यानी ये सेल्फ इनवर्स होगा। तो यहाँ पे जो जी है वो हमारा ई ए बी सी है, तो बाकी जो है एलिमेंट्स क्या होंगे, ए जो है वो भी सेल्फ इनवर्स होगा, बी जो है वो भी सेल्फ इनवर्स होगा, सी जो है वो भी हमारा सेल्फ इनवर्स होगा। जहाँ पर सी हम मान लेते हैं ए बी है, क्योंकि यहाँ पे हम अगर ए और बी लें तो ए और बी अगर हमने दो एलिमेंट जी में लिए तो जी क्लोज्ड होना चाहिए, तो ए बी जो है वो भी जी में होना चाहिए, तो इसलिए हम इस ए बी को मान लेते हैं कि ये हमारा सी के इक्वल है और इसका भी ऑर्डर क्या है, टू है। तो ये जो ग्रुप आएगा ये हमारा किसके आइसोमॉर्फिक होगा, के फोर टाइप का, ठीक है। यानी कि ये हमारा abelian तो होगा पर cyclic नहीं होगा, क्योंकि इस ये ग्रुप का ऑर्डर तो हमारा फोर होगा पर इसके हर एक एलिमेंट का ऑर्डर टू होगा। अब हम दूसरी कंडीशन देख लेते हैं कि इसमें जो है कुछ एलिमेंट्स ऑर्डर फोर के हों और कुछ एलिमेंट ऑर्डर टू के हों। तो हम मान लेते हैं कि इसमें एक एलिमेंट एक्स है जिसका ऑर्डर क्या है, फोर है, एक्स बिलोंग्स टू जी। तो इन पर्टिकुलर हम ले लेते हैं ए को, ए का मान लेते हैं कि ऑर्डर जो है वो फोर है।
यहाँ पे ये जो जी है इसमें हमने इसका order 4 मान लिया। अब यहाँ पे देखो, हम एक चीज़ जानते हैं कि अगर एलिमेंट का ऑर्डर कोई दे रखा हो तो वही जो है वो उसके इन्वर्स का ऑर्डर होता है। अब अगर किसी भी एलिमेंट का order 4 है तो ए की पावर 4 क्या इंप्लाई करेगा, ई इंप्लाई करेगा। तो यहाँ से अगर हम ए इनवर्स देखें तो वो क्या आ जाएगा, ए क्यूब आ जाएगा, जो कि ए के इक्वल नहीं हो सकता। तो ये ए के किसी मतलब जो है ये ए इनवर्स जो है वो ए के अलावा कोई दूसरा एलिमेंट होगा, तो हम मान लेते हैं कि वो बी है, ठीक है। तो यहाँ पे एक एलिमेंट का order 4 हो गया, दूसरे एलिमेंट का ऑर्डर क्या आएगा, ए इनवर्स आएगा, वो भी हमारा क्या होगा, 4 होगा। तो order 4 के ग्रुप में हमें ये दो एलिमेंट्स जो थे उनका ऑर्डर मिल चुका है। यहाँ पे हमने मान लिया इसका ये एलिमेंट तो आइडेंटिटी एलिमेंट का order 1 ही होता है, ए का हमने मान लिया 4 है, और ए और जो बी है वो हम मान लेते हैं ए का इनवर्स है, तो इसका ऑर्डर भी 4 होगा। अब बचा सी, ठीक है। तो सी के पास क्या पॉसिबिलिटी है, अब देखो सी अगर हमारा जी में बिलोंग कर रहा है तो सी इनवर्स को भी जी में बिलोंग करना चाहिए। अब इनवर्स जो है वो यूनिक होता है, तो यहाँ पे ए जो है वो बी का इनवर्स है, बी जो है वो ए का इनवर्स है। तो यहाँ पे सी के लिए क्या पॉसिबिलिटी बनती है, ये हमारा इसका खुद का इनवर्स होना चाहिए, यानी C is equals to C inverse, और ये इम्प्लाई करेगा order of C is equals to 2, ठीक है। तो यहाँ से हमें मिला कि ऑर्डर जो सी का है वो क्या हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ 2 हो सकता है। और जी हमारा किसके आइसोमॉर्फिक हो जाएगा, जेड फोर के, और जेड फोर हमारा क्या होता है, cyclic. इसमें 0 जो है वो हमारा 1 ऑर्डर का एलिमेंट होता है, 1 जो है वो हमारा 4 ऑर्डर का एलिमेंट होता है, 2 जो है वो 2 ऑर्डर का है, 3 जो है वो 4 ऑर्डर का है। और चौ-, तीसरी जो पॉसिबिलिटी थी वो ये थी कि इसके सारे एलिमेंट्स order 4 के हो जाएं, तो यहाँ पे ये पॉसिबिलिटी नहीं हो सकती। यहीं से हम देख सकते हैं कि यहाँ पे दो एलिमेंट जब हमारे order 4 के हुए तो तीसरे एलिमेंट को खुद ब खुद order 2 का ही होना पड़ा, इसके पास और कोई चॉइस नहीं रह गई। तो इसलिए हमारा सारे के सारे एलिमेंट order 4 के नहीं हो सकते, ठीक है। तो इस तरह से हम किसी भी ग्रुप जो है दे रखा हो तो उसका अगर ऑर्डर दे रखा हो तो हम उसको डिस्कस कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Group Theory का प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, वहाँ पर आप जाकर देखें तो हमने एक order 6 के ग्रुप का भी जो है इस तरह से एनालिसिस किया है, तो आप वहाँ पर भी जाके देख सकते हैं। यहाँ पे तो चीज़ें हम जानते हैं कि अगर जो है किसी भी ग्रुप का order 5 से लेस देन है या इक्वल है, ठीक है, यानी ऑर्डर ऑफ जी अगर हमारा लेस देन इक्वल टू 5 है तो ये हमारा हमेशा abelian group होगा। लेकिन हमने order 6 के बारे में भी डिस्कस किया है, order 10 के बारे में भी डिस्कस किया है, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है वो उस पर प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।